हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे Public Nuisance के बारे में, यानी लोक न्यूसेंस के बारे में बताएंगे कि अगर आपका काम द्वारा किसी अन्य व्यक्ति को कोई नुकसान पहुंचता है, काम कर रहे हैं आप और नुकसान किसी दूसरे को हो रहा है, तो क्या वह आपके खिलाफ कार्रवाई करवा सकता है? क्या डीएम एसडीएम को ऐसी कोई पावर दी गई है जिसके माध्यम से वह उस कार्य को रोक सकता है, हटवा सकता है? आज सारी कुछ बातों को चर्चा करेंगे लोक न्यूसेंस के बारे में, तो कहीं मत जाइए, वीडियो के साथ बने रहिए। आज हम बात करेंगे सेक्शन 152 BNSS यानी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता। आज यहाँ का सेक्शन उठाया हूँ, आशा करते हैं कि आपको बहुत ही अच्छा लगेगा यह पढ़ने के बाद। आज हम बात करेंगे लोक न्यूसेंस के बारे में। लोक न्यूसेंस क्या होता है, आज हम इस पे पूरा डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। सब कुछ आपको पूरा डिटेल में कवरअप कराया जाएगा इस वीडियो के माध्यम से। यकीन मानिएगा कि अगर आपने इस वीडियो को देख लिया तो लोक न्यूसेंस के संबंधित आपको कोई भी तकलीफ नहीं होने वाली। सब कुछ स्पष्ट भाषा में होगा, आपकी भाषा में होगा, सरल भाषा में होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले मेरा छोटा सा निवेदन है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जो भी नोटिफिकेशन आएगी सबसे पहले टाइम पर आपको मिलती रहेगी। चलिए आगे देखते हैं। अब बात करेंगे लोक न्यूसेंस। सबसे पहले हम जान लेते हैं इसका अर्थ क्या है, इसका मीनिंग क्या है, इसको समझना जरूरी है। देखिए, अगर लोक न्यूसेंस के अर्थ की बात करें तो यह बात करता है पब्लिक बाधा, यानी सार्वजनिक जो है, अगर सार्वजनिक बाधा कहीं पर पहुंचती है तब वहां पर क्या होता है, लोक न्यूसेंस माना जाता है, या फिर लोक बाधा भी कह सकते हैं इसको, लोक बाधा। समझ रहे हैं, सार्वजनिक का मतलब पब्लिक प्लेस कोई है और वहां पर आपके कृत्यों द्वारा किसी अन्य व्यक्ति को बाधा पहुंच रही है, उसको समस्या उत्पन्न हो रही है, तो भाई साहब लोक न्यूसेंस वहां पर हो रहा है, पब्लिक बाधा हो रही है, लोक सार्वजनिक बाधा हो रही है। तो अब जैसे कि आपको उदाहरण चाहिए कि लोक न्यूसेंस में क्या क्या हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि सार्वजनिक स्थान पर कोई व्यक्ति जुआ खेल रहा हो, जुआ बोले तो हाँ जुआ, कोई जुआ खेल रहा हो, कोई पब्लिक प्लेस पर शराब पी रहा हो, या फिर पब्लिक प्लेस पर कोई हिंसा हो रही हो जिससे कि आप प्रभावित हो रहे हो, आपके अधिकार प्रभावित हो रहे हो, लड़ाई झगड़ा हो रहा हो, लड़ाई झगड़ा हो रहा हो, या फिर ऐसा कोई शोर शराबा हो रहा हो, शोर शराबा बने डीजे वगैरह कोई कस कस के चिल्लवा के बजा रहा है, तो किसी व्यक्ति की मान लो दिल की धड़कन तेज हो रही हो, कम हो रही हो, हार्ट का मरीज हो, तो वह क्या कर सकता है, उसको बंद करवाने का आदेश ले सकता है। आप बताऊंगा कि आदेश कहाँ से मिलेगा। आप अगर डायरेक्ट जाएंगे बंद करवाने तो आपको दो झापड़ लगेंगे, वहां पर पकड़ के पीट दिए जाओगे। तो इसके लिए भी ऑप्शन है, आप डायरेक्ट जाएंगे तो आप मार खा सकते हैं। तो आपको बताएंगे किस नियम के तहत आप इन चीज़ों को रोक सकते हैं, कम कर सकते हैं। या फिर ऐसा कोई व्यक्ति जो सार्वजनिक स्थान पर गंदगी फैला रहा हो, या दुकानदार द्वारा कोई गलत चीज बेची जा रही हो, तो सब कुछ धैर्य बनाए रखिए, सब कुछ बताएंगे। जुआ खेल रहा हो, शराब पी रहा हो, हिंसा, लड़ाई झगड़ा, शोर शराबा, दुनिया भर का XYZ, ऐसा कोई कृत्य जिससे आपका नुकसान हो रहा हो, मतलब आपको बाधा पहुंच रही हो उस कार्य से, तो भाई साहब वह लोक न्यूसेंस में आएगा। अब हम और इसको गहराई से जान लेते हैं। सबसे पहले जान लीजिए कि आप शिकायत कहाँ करेंगे भाई, बहुत अपना रहे हैं। तो देखिए, अगर जिले का डीएम, एसडीएम या कोई एक्सक्यूजिव मजिस्ट्रेट यानी प्रशासनिक अधिकारी जिसको ऑथराइज किया गया है प्रशासनिक देखभाल के लिए, ये व्यक्ति, ये सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट व्यक्ति हैं समाज के, सरकार के, इनके यहाँ आप एप्लीकेशन दाखिल करेंगे सेक्शन 152 BNSS का, यानी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता का। आप एप्लीकेशन देंगे कि सर श्रीमान मेरे यहाँ इस तरह की बाधा हो रही है, आप मेरा कल्याण करें, मुझे रास्ते पर से जाने से रोका जा रहा है, रास्ते पर नाद खूटा बांधे हैं, भैंस गोरू बांधे हैं, मेरा नुकसान हो रहा है। तो ये डीएम महोदय जी, एसडीएम महोदय जी या कोई मजिस्ट्रेट वहाँ पर उसको सुनेंगे, सुनने के बाद आदेश पारित करेंगे। ये तो बात है, जनरली बात है, लेकिन इसके अंतर्गत और और क्या मैटर आते हैं आपको डिटेल में जानना है, अंदर तक गहराई तक जानना है, एक भी बात छूटेगी नहीं, तो पूरा देखिए ना, इतने से काम नहीं चलने वाला। चलिए अब देखिए, अगर डीएम, एसडीएम या इन एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट प्रशासनिक अधिकारी को ऐसी कोई सूचना मिलती है, अगर आप ऐसी कोई सूचना देते हैं, आप इत्तला करते हैं, तब क्या करेंगे, यह उस इत्तला को देखेंगे, उस पर कार्रवाई करने के लिए वह बाध्य हो सकते हैं, बाध्य हो सकते हैं। लेकिन एक पार्टी को, उस अपोजिट पार्टी को सुनने के बाद वह क्या करेंगे, आदेश दे सकते हैं। अभी बताऊंगा कि आदेश कैसे मिलेगा। देखिए, अगर ऐसी कोई सूचना मिलती है तो उसके लिए कार्रवाई कर सकते हैं, बाध्य हैं। अब देखिए कौन कौन से कार्यों में लोक न्यूसेंस होता है, यानी Public Nuisance आता है। नंबर एक, अगर कोई सार्वजनिक रास्ता है, सार्वजनिक रास्ता है, कोई मार्ग है, रास्ता है, कोई मार्ग है, और उस मार्ग पर कोई क्या करता है, विरोध उत्पन्न करता है। देखिए, ऐसा कोई सार्वजनिक रास्ता है, मार्ग है, जिस रास्ते से आप जाते हो या पब्लिक जाती हो, उस रास्ते पर कोई अवरोध उत्पन्न कर रहा हो। अब अवरोध कई तरह से होते हैं। मान लीजिए कोई अपनी बाइक खड़ी कर दे रहा हो रास्ते में, तो आपको दिक्कत होगी जाने में, या कोई भैंस बांध दिया हो, जानवर बांध दिया हो, किसी भी तरह की खाट बिछाकर सो रहा हो, तो कई तरह की बाधाएं उत्पन्न हो सकती हैं। तो सार्वजनिक रास्ता है और उस पर आप अगर इस तरह का अवरोध उत्पन्न करेंगे, बाधा उत्पन्न करेंगे, तो भाई साहब आपको सेक्शन 152 BNSS के तहत DM SDM executive magistrate के यहाँ एप्लीकेशन दी जाएगी और वो उसको सुनने के लिए बाध्य होंगे। ठीक। अब देखिए, मान लीजिए कोई व्यक्ति व्यापार कर रहा है, या कोई खुदरा दुकानदार है, या कोई दुकानदार है, व्यापार कर रहा है, दुकानदार है, माल को ले जाता हो ले आता हो, जिससे किसी व्यक्ति के स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ रहा हो, उसकी शारीरिक शक्ति पर प्रभाव पड़ रहा हो, शारीरिक शक्ति पर स्वास्थ्य को नुकसान पहुंच रहा हो, तब भाई अगर व्यापार कोई कर रहा है, उससे किसी को नुकसान पहुंचा रहा हो, दुकानदार कोई माल गड़बड़ सड़बड़ बेच रहा हो, कोई माल सही नहीं है, स्वास्थ्य और इसके लिए नुकसान पहुंचेगा, तो सीधी सी बात है तो वह कहीं न कहीं कार्रवाई करवाएगा। इससे पब्लिक का नुकसान हो रहा है। जैसे मान लीजिए कोई एक्सपायरी दवा, एक्सपायरी ठंडा वगैरह बेच रहा हो, तो उसके लिए तो ये कार्रवाई हो सकती है 152(2) के तहत। अब देखिए, इन सभी चीज़ों से हानिकारक दिक्कत हो रही हो, माने आपको हानि पहुंच रही हो, तब वह कार्य हो सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं, मान लीजिए कोई भवन निर्माण हो रहा हो, भवन निर्माण या किसी पदार्थ का बयान हो रहा हो, पदार्थ का बयान हो रहा हो। अब देखिए, भवन निर्माण हो रहा हो, पदार्थ का बयान हो रहा हो, जिससे कोई विस्फोट हो जाए या अग्निकांड हो जाए, विस्फोट या अग्निकांड, तब तो भाई लोक न्यूसेंस तो हुआ, पब्लिक वहां पर हरासमेंट हुआ, तो इसलिए इसके लिए भी 152(2) के तहत मामले बनते हैं, सॉरी 152 BNSS के तहत मामले बनते हैं। अगली बात जान लेते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति भवन बनवा रहा हो, भवन बनवा रहा हो या कोई ऐसा कृत्य कर रहा हो जैसे पदार्थों का, सॉरी भवन निर्माण कर रहा हो या उसका संरचना कोई कर रहा हो या कोई पेड़ लगाया हो, भवन निर्माण संरचना या कोई पेड़ लगाया हो, तब अगर इससे किसी को नुकसान हो रहा है, किसी के व्यक्तिगत जीवन में हानि लाभ हो रही है, जैसे भवन मान लीजिए बना रहा हो और भवन बनाने से आपके घर की तरफ गर्दा बढ़ रही हो, मतलब बहुत कूड़ा कचरा फेंक रहा हो, तो इसके लिए भी क्या कर सकते हैं आप, 152(2) के तहत मामला दर्ज कर सकते हैं। उसके आकार प्रकार संरचना में परिवर्तन कर रहा हो लेकिन दिक्कत आपको हो रही है किसी तरह से, तब कर सकते हैं। मान लीजिए कोई पेड़ लगाया, कोई बड़ा वृक्ष हो और वृक्ष हुआ आपके घर की तरफ लड़का हो, बहुत तेजी से लड़क रहा हो रोज, और जब आधी बाती तो आप लोग डर रहते हैं भाई गिरेगा तो हमारा घर हो जाए, कोई दब के मर सकता है। तो उसके लिए अगर वह नहीं काट रहा है, नहीं उसको हटा रहा है, तब उसके लिए भी आप 152(2) के तहत मामले दर्ज करवा सकते हैं। यानी कि सीधी बात है, अगर पड़ोसियों को कोई दिक्कत हो रही है भाई, तब आपको दिक्कत हो सकी, यानी पड़ोसियों को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपके रहने से। आप अपने घर में कुछ कर रहे हैं तो अगर पड़ोसी को दिक्कत हो रही है तो आप फंसेंगे, या इसलिए अपनी सुविधा के लिए पड़ोसी को आप नुकसान नहीं कर सकते हैं। अब देखिए और बात ये, मार्ग, जैसे मार्ग कोई हो गया, लोक मार्ग हो गया, लोक मार्ग। अब देखिए मार्ग है या लोक मार्ग है, इस आने जाने का रास्ता होता है, लेकिन अगर कोई तालाब है, नदी है या कुआं है, इनका पानी रास्ते पर आ रहा हो, नदी का पानी, कुआं का पानी से दिक्कत हो रही है, मतलब किसी को दिक्कत हो रही है, मान लीजिए रास्ते में कुआं है, कोई आप रास्ते जा रहे हो गिर जाए रात में, तब इसलिए इसके आसपास आप क्या लगाएं, बाड़ लगा दें, मैंने रुकावट कर दें कि किसी भी पब्लिक को, आम आदमी को समस्या ना होने पाए। अब देखिए अगर कोई खतरनाक जीव है, अगर खतरनाक जीव है, अगर उससे मानव जीवन को हानि पहुंचा रही, नुकसान पहुंच रहा हो, तो क्या कर सकते हैं, उसको भी नष्ट कर सकते हैं। इसी के तहत आदेश पारित होता है। जैसे मान लीजिए कोई तेंदुआ वगैरह अगर देहाती एरिया में पहुंच जाते हैं तो क्या होता है, उसको पब्लिक को मान लीजिए काट लिया, नुकसान कर रहा है, तो क्या कहते हैं, आदेश हो सकता है कि आप उसको मार दीजिए। ऐसे ही किसी प्रकार के जानवर से मान लीजिए कोई कुत्ता पागल हो गया है, दौड़ा दौड़ा लोगों को काट रहा है, तो कोई उसको मार देगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सब सुरक्षा आपको 152(2) के तहत ही मिलती है। तो देखिए, अब देखिए ये जो भी मैटर हैं सारे आप ध्यान से देख लीजिए, ये जो भी मैटर हैं, अगर आप यहाँ पर ये DM SDM executive magistrate के तहत सामने अगर आप 155(2) के एप्लीकेशन लगाएंगे तो क्या करेगी, ये इन सब के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। अब कैसे होगी, क्या करेंगे, इसको भी जान लीजिए। देखिए को ये क्या कर सकते हैं, यह आदेश पारित कर सकते हैं, इस तरह का आदेश पारित कर सकते हैं कि तुरंत सार्वजनिक रास्ता मार्ग विरोध जो उत्पन्न करा तुरंत उसको हटवाया जाए, हटवाने का आदेश कर सकते हैं। व्यापार, दुकान, माल, स्वास्थ्य संबंधित जो भी नुकसान रहे उसको खत्म कर दिया जाए, उसको नए सिरे से शुरू किया जाए, अच्छे से किया जाए। जो भवन निर्माण के तहत पदार्थों को अगर लगा रहे हैं, विस्फोट हो, अग्निकांड हो रहा हो, तब उसके तहत भी क्या होता है, उसको भी तुरंत हटाया जाए। भवन निर्माण कर रहे हैं आप, किसी अन्य का नुकसान कर रहे हैं, तो क्या करेंगे, ये आदेश देंगे उनको हटा दिया जाए। दूसरी बात, अगर अब किसी व्यक्ति का पेड़ आपके घर की तरफ लड़क रहा है तो आदेश होगा कि उसको हटा दें, उसको ना रहने दें। बाकी कोई खतरनाक जीव है तो उसको भी क्या करेंगे, नष्ट करने का या कहीं बंद करने का आदेश पारित कर सकते हैं। ये साहब तीन मोस्ट इम्पोर्टेंट साहब लोग कर सकते हैं। बताइए, यहाँ तक कहीं भी 155(2) समझने में कोई प्रॉब्लम हो तो आप तुरंत कमेंट करिए, मैं बताऊंगा, यकीन मानिए कि अच्छे से ज़बरदस्त तरीके से। अगर वीडियो पसंद आई तो आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही वीडियो अब तमाम आती रहेगी। अब देखिए भाई, अभी ख़त्म नहीं हुई। अब ऐसे थोड़ा है कि कोई एप्लीकेशन 152(2) का उठा कर दे दिया और ये साहब लोग आदेश कर देंगे, नहीं, ऐसा भी नहीं है। उस अपोजिट पार्टी को भी सुना जाएगा भाई, वो आपत्ति करेगा, उस आपत्ति को भी क्या किया जाएगा, सुनेंगे साहब, और सुनने के बाद जो है तब आदेश करेंगे, ठीक ना। ऐसा डायरेक्ट नहीं कि आकर हटा दे, बुलडोजर चला दिए, नहीं, उसको सुनवाई आपके भी सुना जाएगा।
तो I hope कि आपको सब कुछ कंटेंट अच्छे से समझ में आ गया होगा, कहीं पर कोई समस्या नहीं होगी। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहें। चलिए मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, नमस्कार।